लंका का राजा रावण के बारे में कौन नहीं जानता।लेकिन जब पढ़ा कि ग्रेटर नोएडा के छोटे से bisrakh गांव में एक पुराना मंदिर है जो राक्षस राजा रावण का जन्मस्थान माना जाता है। मंदिर में एक प्रवेश द्वार है जो अभी हाल में ही बनाया गया लगता है। यहाँ ऐसा कुछ नहीं है जिसे रामायण कालीन कहा जाए। अंदर एक मूर्ति है जो रावण के पिता विश्रवा की बताई जाती है। कहा जाता है कि ऋषि विश्रवा यहीं रहते थे और उन्होंने देवताओं को प्रसन्न करने के लिए अनुष्ठान और तपस्या की थी। गांव में कई मंदिर मौजूद हैं जो 1,000 साल से अधिक पुराने हैं। यहाँ स्वयंभू शिव लिंग है जिसकी पूजा रावण और उसके पिता विश्रवस द्वारा की जाती थी। इसे 100 साल से भी अधिक समय पहले खोजा गया था। यह आकार में अष्टकोणीय है। लिंग सतह से 0.76 मीटर ऊंचा है। यह जमीन के नीचे 2.4 मीटर गहराई तक है। मंदिर के बाहर एक बड़ा बरगद का पेड़ है। चारों ओर संगमरमर से बना आंगन है। यहाँ की खास बात है कि यहाँ रामलीला तो मनाई जाती है लेकिन रावण नहीं जलाया जाता। एएसआई यहाँ खुदाई कर चुकी है। यहाँ एक गुफा भी पाई गई थी। खुदाई में कुछ सिक्के भी मिले थे। क्या ये स्थल रावण का जन्म स्थल है? इसे देखने से इस कथन की पुष्टि नहीं होती, लेकिन ये आस्था ही है जो लोगों में विश्वास जागृत कर देती है। भारत में रावण के ऐसे 6 जन्म स्थल है। भारत की खूबी ही यही है कि ऐसे अनेकों स्थलों को प्राचीन कहानियों से जोड़ दिया गया है और हम इन्हें श्रद्धा के साथ स्वीकार करते हैं। यही सहिष्णुता भारत की महान पहचान है।